पार्त विच औरतां दी सुरख्या बहुत वड़ा विशा बढ़ी हुई है। दिलनों देहलाउन वाला मामला निर्पया के इस दोजार बारां विच अज तो करीब आठ साल पहला वाप्रया सी। जिस विच एक नौजवन लड़की दा बलतकर करके उसनों मौत दे काट उतार देता गया सी। जिस दे बाद पार्त विच औरतां दी सुरख्या नों लेके बहुत सवाल खड़ी किते जा रहां। पर अज अट साल दे बाद भी औरतां दी सुरख्या नो लेके इंतजामात विच इजाफा तक की होना सी बलकी उल्टा ओरतां दी सुरख्या दिन बदिन कट दी ही जा रही है जेहा ही एक मामला उत्तर प्रदीश दे हाथ रस विच समने आया है जिते एक 19 साल दे एक दलित प्रवार दे तीद बलत कार करन अते बाद दे विच उस लड़की नो गंबीर रूप विच जखमी करता जाना है मिली जान का या अनसार पीड़त मनीशा 14 स्तंबर दे देन अपनी माता दे नाल खेता विच्चों पश्यों दे लई चारा लैन ली जान दी है जिते उच जाती नाल सबंद दे चार व्यक्तियां द्वारा लड़की नो गरीब होन करके मिलके पहला लड़की दा गैंक रिप कार लुएर कि नो लड़की नो जखनी हालत विचा अली गर दे जीन मेडिकल कालीज पस्ता मेरसी करवा जब होना जर लड़की करने हालत विच्च पश्कनार लड़की दम तोड़ा दे मिली जान का रियां सार झाल समाईनाल संपने दे चार व्यक्ति संदी रामू लवकुष अते रवी नो पुलिस ने अपनी हिरासत विच लेले हैं अते वक वक ता रामा देहत दोशियां खिलाफ मामला दर्ज कर अगली कारवई शुरू कर देती है इस खबर देश पर विच हर एक नो इस खबर ने चंजोड के रख देता है लोकावलों अप प्रकीदा की कहना है आज की खबर देखने के बाद मैं बिल्कुल निशब दूँ इस तरह से गैंग रेप उसके बाद उसकी जीब काट दी गई उसके बाद उसकी रीड की हट्टी तोड़ दी गई 14 सितंबर को उसके साथ घटना होती है और 29 सितंबर को सबको पता चल रहा है जानते हैं क्यों क्योंकि 15 दिन से इस खबर को दबाने की सिर्फ यूपी की सरकार ने कोशिश ने की पूरा मीडिया आपको पता है क्या दिखाता रहा क्योंकि इस बीच में उस दलित बच्ची 18 स साल की उसकी उम्र थी उसके साथ जो निर्भया जैसी वारदात हुई उससे ज्यादा जरूरी हमारी दिल्ली की मीडिया के लिए डीपी का गोवा में थी तो उसको चेज करना ज्यादा जरूरी था रकुल प्रीत सारा ली खान उसको एरपोर्ट पर हाउंड करना ज्यादा पायल घोश ने क्योंकि अनुराग कश्रप की उपर आरोप लगा दिया था तो पायल घोश का इंटरव्यू करना बहुत जरूरी था उस खबर को दिखाना बहुत जरूरी था पूरा बॉलिवुड जो है ड्रग्स लेता है नहीं लेता है क्या करता है वो सब आपके सामने दि लिखाना करता ही जरूरी नहीं था ना हमारी इस दिल्ली की मीडिया के लिए ना सरकार के लिए और सरकार में पूरी कोशिश की उसको दबाने की मेरी दोस्त रोहीनी सिंग वो लगातार क्विटर पे लिखती रही सोचल अक्टिविस्ट है योगिता भयाना वो लगातार क् रोहिनी सिंग ने जब इस वारदात को लिखा तब यूपी सरकार में जो Information Secretary है शेशिर सिंग वो उनको ये लिखकर धमकी देते हैं कि जो भी लोग फेक न्यूस फैला रहे हैं उनके खिलाफ कड़ी कारवाई की जा रही F.I.R. हो रही है तो जो कुछ तो लोग बोलते नहीं है जो बोलते हैं उनको धमकी देकर चुप कराने की कोशिश होती है क्यों कोई नहीं बोला आप इस बारे में कभी सोचेंगे क्या इसलिए कि वो बच्ची दलित थी इसलिए कोई नहीं बोल रहा और जो इस पाप को करने वाले थे वो सवर्ण ठाकुर थे उसी बिरादरी के जिसके यूपी के मुखी मंत्री है उसी बिरादरी के जिसके खुल शिशिर सिंग है या इस वज़े से कि 2012 में तो हम लोग सडकों पर उतर गए थे जब निर्भिया के साथ इसी तरह की विभत घटना हुई थी और उस समय पूरा मीडिया भी सडकों पर था और मुझे गर्व है इस बात का कि मैं उस मीडिया का हिस्सा थी मुझे गर्व है इस बात का लेकिन क्या इस वज़े से आज आज आप नहीं बोलेंगे क्योंकि तब तो मन्मोहन सिंग की सरकार थे लेकिन आज मोधी योगी की सरकार है या वाकई ये जरूरी है कि आप चाहते हैं देखना की दीपी का गोवा में है और उसकी गाड़ी का कलर कौन सा है या फिर यूपी में एक दलित लड़की के साथ इतनी बेहरम तरीके से उसका बलातकार हो जाता है उस घटना को आप नहीं देखना चाहते उस घटना के बारे में आप नहीं जानना चाहते हमारी एक बच्ची हमारे बीच की बच्ची तरपती रही 14 सितंबर से लेके 29 सितंबर तक जग आखिरकार उसने दम तोड़ दिया हमारे देश को इस बारे में पता ही नहीं चलता है हमें इस बारे में पता नहीं चलता है क्योंकि हमारे देश में जिसने बताने का जिम्मा उठा रखा है वो हमें बॉलिवोड का ड्रग्स दिखा रहे है आप इस बारे में सोचिए यह क्यों हो रहा है कब बोलेंगे हम बहुत हो गया हम लोग मैं भी कुछ एक शायद एक दो वीडियो बना दूंगी हम लोग कुछ कर देंगे अभी मैं इसके लिए सिर्फ सरकार को दोशी नहीं बता रही हूं मैं अपने आपको भी इसमें पूरी तरह से दोशी मानती हूं मैं भी कुछ नहीं कर पाई न आप भी अपने आपको दोशी मानेंगे कब मानना शुरू करेंगे खुद को दोशी कब तक हम लोग हर चीज को सरकार के उपड़ डाल देंगे कब तक हम लोग हर चीज के लिए यहीं बोलते रहेंगे कि देखिए यह ख़बर नहीं दिखाई उसके बाद हम लोग सब भूल जाएंगे उसके बाद हमें कोई मतलब नहीं रहेगा कितनी ऐसी बच्चिया इस तरह से मरेंगी उस बच्ची की जीब काट दी गई उसकी रीड तोड़ दी गई क्या उसी तरह से हमारी दिल्ली की मेडिया की भी जीब काट दी गई है और उसकी रीड तोड़ दी गई है तो आप जिम्मा उठाईए ना मैं जिम्मा उठाती हूँ ना हमको किस ने रोका है कब तक हम लोग इसी तरह से बैठे रहेंगे और हम लोग सिर्फ इसी बात का शुक्र मनाते रहेंगे कि हमारे साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ कब तक यह हम उस दिन का इंतिजार कर रहे हैं कि जिस दिन हमारे साथ हो क्या अपने बच्ची की जगे हम उस बच्ची को नहीं रखे देख सकते या वो दलित है इसलिए हम उसको अपनी जगे पर नहीं रखेंगे या यह सोचिंगे कि दलित के साथ ही हुआ है गलित के साथ हो जाता है थोड़ा जागिए इतनी लंबी नींद हमारे लिए ठीक नहीं है हमारे देश के लिए ठीक नहीं है मैं आज जाग गई हूँ आप मेरे साथ जागेंगे बच्ची को इंसाफ दिलाने की तरफ हर उस ताकत का बहिशकार कीजिए जिसने इसे पूरी पुर्जोर कोशिश से दबाने की कोशिश की है और इस बच्ची के लिए इंसाफ की गुहार हमको लगानी होगी हम निर्भया के समय पर एक साथ एक जुठ हुए थे हम आज भी एक साथ एक जुठ होंगे दिखा देना है हमें इसे नहीं हो सकता बड़ी बड़ी बातें आप करते हैं लेकिन अगर बच्ची की तरफ कोई आख उठा कर भी देखता है और उसकी आवाज को आप और बुलंद करते हैं उस आरोपी की आवाज को आप बुलंद करते हैं लेकिन जब उसके साथ कुछ गरत हो जाता है तो उस ख़बर को दबाने किया पूरी कोशिश करते हैं तो अब यह नहीं चलेगा मैं इससे आहत हूँ अंदर तक जगजोड दिया है इस पूरी ख़बर ने और सबसे जगजो रहा है कि आज उस मीडिया का मैं हिस्सा हूँ जो ऐसी ख़बर तक दिखाना ज़रूरी नहीं समझता है क्या हो गया है क्या हो गया हमारे समाज को हम ही ने किया है ना अब इस समाज से हमको ही निकालना होगा दूसरों को दोश देने से पहले मैं अपनी तरफ से मैंने क्या नहीं किया मैं उसको ठीक करना ज़्यादा जरूरी समझते हूँ आत्ममंधन कीजिए इंट्रोस्पेक्ट कीजिए उस बच्ची की चीख पुकार हम सुन ही नहीं पाए हम सुनते तो शायद हम लोग कुछ बोलते लेकिन हम सब अपने अपने काम में व्यस्त हो गए हम सब इस बात में व्यस्त हो गए कि देखते हैं टीवी पर क्या चल रहा है जिसने नहीं भी देखा वो अपने काम में व्यस्त हो गया और पंदरा दिन तक वो लड़की रीड की हड़ी तुडवा कर अपनी जीब कटवा कर इसी लिए उसकी जीब काटी ना कि वो कुछ बोलना सके हमारे जीब किसने काटी है आपकी जीब किसने काटी है आप कोई काट दे आपकी जीब उसका इंतजार कर रहे हैं क्या थोड़ा साथ आईए कुछ कीजिए बहुत हो गया है और अपनी बच्ची की जगे पर उस बच्ची को बस एक बार रख कर देख लीजिए उसकी चीख की आवाज कैसी होगी ना उसका अंदाज़ा आपको खुद हो जाएगा खैर इते सोचनवाली गल एह है कि आखिर कदों तक मर्द प्रदान समाज विच औरता नो इस तरह अपनी हवस्दास कार बनाया जानदा रहेगा प्रशाशन आखिर क्यों नहीं अजहे दोशियां खिलाफ कारवाई करदा एह कोई पहला मामला नहीं है जदो गरीप रवार्दी तीदा अखोती उची जात दे नल सबंदत लोकां द्वारा बलिदकार कीता गया होए पहला वी उत्तर प्रदेश दे विच अजहे मामले समने आचुके हान आखिर कदों तक उची जात दे लोक अपने उच्चे होन दा रूव गरीप रवार्दे टाउं दे रेंगे आखिर प्रिशाशन वेच वी बैठे उची जात नल संबंदत अधिकारी जात दा लिहाज छट के कदों गरीप रवारां दे दर्दनों समझनगे अते होना नाल इंसाफ करनगे ब्यूरर रिपोर्ट प्राइम होदे हाथ रस